जमशेदपुर जा रही थी तो उसी के द्वारा ये दुर्घटना हुई है अनडी रुताड़ी के बीच में ये।
जहाँ एक और खुशियाँ मनाने की तैयारी यानी अभी दिवाली की तैयारी चल रही है, वहीं किसी किसी घर में मातम भी पसर गया। अभी हम खूंटी के सदर हॉस्पिटल प्रांगण में हैं। हम यहाँ इसलिए आए हैं कि यहाँ जो है आज पोस्टमार्टम के लिए दो सगे भाइयों का शव को लाया गया है। दरअसल बात यह है कि खूंटी तमाड़ मुख्य पथ पर साइको थाना क्षेत्र के पास किताहातू में एक बड़ी सड़क दुर्घटना हो गई। इसमें दो सगे भाइयों की मृत्यु हो गई। ये बताया जा रहा है कि टैंकर जो खूंटी के अनिगाड़ा से पेट्रोल या डीजल लेकर जो यहाँ से टैंकर निकलती है वो अपने रफ्तार में फिर खूंटी से बाहर होकर चलने लगती है। हालांकि ये शिकायतें आई है कि खूंटी में भी काफी रफ्तार से ये टैंकर चालक जो है टैंकर को चलाते हैं। इसी क्रम में आज टैंकर ने खूंटी तमाड़ मुख्य पथ पर किताहातू के पास दो सगे भाइयों को अपनी चपेट में ले लिया। ये बताया जा रहा है कि वो दोनों सगे भाई बिरसा एक बिरसा कॉलेज का विद्यार्थी था और एक कुड़ापूर्ति हाई स्कूल का विद्यार्थी था। दोनों ही सगे भाई किसी निजी कार्यों से खूंटी आ रहे थे और तभी किताहातों के पास खूंटी की ओर से तमाड़ की ओर जा रहे टैंकर ने उसे अपने चपेट में ले लिया और बुरी तरह से रौंद दिया, जिससे कि घटनास्थल पर ही उनकी मृत्यु हो गई। ये भी बताया जा रहा है कि घटना इस तरह से हुआ था कि दोनों भाइयों का जो शरीर था उसका अंग अलग अलग टुकड़ा कहे तो आप कह सकते हैं टुकड़ा जो है हो गया और अलग अलग हो गया था। इसमें एक एक जो है सुखदेव मुंडा, इनके पिता का नाम है सोमा मुंडा, ये गांव किताहातू का रहने वाला है, जो बिरसा कॉलेज का विद्यार्थी था, ये इंटर इंटर का विद्यार्थी था। और जगन्नाथ मुंडा उच्च विद्यालय कुड़ापूर्ति का विद्यार्थी था, ये नाइन्थ में नवम क्लास का ये छात्र था।
मेरा भाई दोनों सुखदेव मुंडा और जगन्नाथ मुंडा खूंटी कुछ काम से, ज़रूरी काम से ओनर बुक या बाइक का ओनर बुक लेने के लिए खूंटी जा रहे थे तो उसी क्रम में खूंटी की ओर से आ रही टैंकर इंडियन ऑयल द्वारा जो चलाई जाती है, उसके इंडियन ऑयल द्वारा चलाई जाती है, उसका ये टैंकर जो आ रही थी खूंटी की तरफ से तमाड़ जा रही थी, जमशेदपुर जा रही थी तो उसी के द्वारा ये दुर्घटना हुई है अनडी रुताड़ी के बीच में ये दुर्घटना हुई।
अब बात यह है कि सुरक्षा व्यवस्था, सड़क सुरक्षा व्यवस्था का जो है कोई अभी ठोस विकल्प नहीं होने के चलते ये स्थिति उत्पन्न हो रही है। आए दिन खूंटी और आसपास में बड़ी सड़क दुर्घटनाएं होती है। हम कुछ दिन पहले भी आपको बताए थे कि तोरपा रोड में जो है पीपल चौक के समीप एक बड़ी सड़क दुर्घटना हुई, जहां एक छात्रा की एक ट्रेलर से कुचलकर मृत्यु हो गई थी। ट्रेलर तेज रफ्तार से आ रही थी और छात्रा सड़क किनारे से होकर गुजर रही थी, अपने निजी रोजमर्रा की सामान का जो है खरीद कर वो वापस लौट रही थी और ट्रेलर ने उसे अपनी चपेट में ले लिया था।
खैर वो भी हुआ। इसके बाद जहाँ आईओसीएल का डिपो बनाया गया है निगड़ा में, यहाँ भी लगातार लगातार कहे तो पिछले साल भी दो लोगों को कुचल दिया गया था टैंकर से, जिनकी घटनास्थल पर ही मृत्यु हो गई थी। उसके बाद सदर हॉस्पिटल जहाँ अभी हम खड़े हैं, इसके ठीक सामने अभी दो चार दिन पहले भी एक, दो चार दिन नहीं, करीब दो डेढ़ से दो महीना पहले एक बूढ़े व्यक्ति को कुचल दिया, जिससे टैंकर द्वारा ही, जिससे कि उसका पैर जो है बुरी तरह से कुचला गया। इसके अलावे एक टैंकर द्वारा ही इसी रोड में आगे भी कुछ दिन पहले भी एक लोगों को ठोकर मार दिया गया था, जिससे उसका भी स्थिति नाजुक हो गया था। इसी प्रकार से टैंकर की अगर बात करें तो टैंकर खूंटी खूंटी के आसपास और शहरी क्षेत्रों में भी टैंकर चालक द्वारा बेलगाम तरीके से चलाया जाता है। इस पर किसी शासन प्रशासन का कोई ध्यान नहीं रहता है। अब तक जितने भी एक्सीडेंट वाला शिकायतें आ रही है, उनमें से अधिकतर टैंकर चालक, टैंकर का जो है टैंकर द्वारा ही इस घटना को इस घटना को घटित होता हुआ देखा जा रहा है, क्योंकि इसमें टैंकर का ही एक्सीडेंट वाला मामला सामने ज़्यादा आया है। तो कुल मिलाकर बात यही हुआ कि टैंकर बेलगाम तरीके से चलाया जाता है, इस पर किसी भी शासन प्रशासन का कोई ध्यान नहीं है। जिला प्रशासन को चाहिए कि उस पे उसे कोई ऐसा विकल्प उसके लिए ढूंढा जाए ताकि या तो वो स्पीड कम करके आए, या तो वो अपने अन्य मार्ग से होकर गुजरे, या तो समय पर ऐसा समय निर्धारित करे ताकि वो अपने समय पर आए और जाए, या और भी उपाय हो सकता है कि मार्ग को इस प्रकार से बनाया जाए कि आने वाले सिर्फ इधर से आए और इधर से जाने वाले इधर से ही जाता रहे। लेकिन इस प्रकार का कोई व्यवस्था खूंटी में नहीं है। आज हम बात कर रहे थे जिस बड़ी सड़क दुर्घटना की, दोनों सगे भाइयों की मृत्यु हो गई, परिवार में मातम पसर गया है। और अब हालांकि दोनों शवों का जो पोस्टमार्टम कराकर खूंटी साइको पुलिस द्वारा पोस्टमार्टम कराकर शव उनके परिजनों को सौंप दिया गया है। कुल मिलाकर अगर हम अब निष्कर्ष निकालें, हम ये भी बताना चाहेंगे कि निष्कर्ष निकले तो सड़क दुर्घटना के मामले में टैंकर से होने वाली दुर्घटनाओं का आंकड़ा ज़्यादा है। इस विषय पर ध्यान देते हुए जिला प्रशासन को इस पर कोई ठोस कदम उठाना चाहिए। अभी हम खूंटी जिले खूंटी जिले का एक खूंटी जिले का जो सदर हॉस्पिटल है, मैं यहाँ हूँ और यहीं शव का पोस्टमार्टम के लिए लाया गया था, तो इसलिए हमें यहाँ आना पड़ा क्योंकि केताहातू यहाँ से दूर है और आज मुख्यमंत्री का आगमन था खूंटी जिले के कर्रा में, लोग वहाँ पहुँचे हैं, जिला प्रशासन की पूरी टीम वहाँ है, लोगों का ध्यान उस ओर है और इस ओर एक बड़ी हादसा हो गई। तो इस प्रकार से खूंटी जिले की खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए खूंटी जिले की खबरें।